अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, बृहन मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग में मैं Patel Roshan Ara Anwar Hussain MCGM virtual class में आपका इस्तकबाल करती हूँ। तो आइए शुरू करते हैं आज का लेसन।
प्यारे बच्चों, ऑनलाइन एजुकेशन में एक बार फिर आप सबका स्वागत है। आज हम Hindi Sugam Bharati इयत्ता छठी कक्षा का पांचवा पाठ Ek Chapati पढ़ने वाले हैं। ये एक मज़ेदार कहानी है बच्चों। यहाँ पर हम आपको पहले इसका परिचय देते हैं। एक गरम गरम ताज़ी चपाती देखकर बिल्ली उसे खाने आती है। चपाती बिल्ली से कहती है, पहले तू मक्खन ले आ, फिर मुझे खाना। बिल्ली मक्खन ले आती है और चपाती की ओर खाने के लिए लपकती है। फिर चपाती कहती है, पहले तो गुड़ ले आ, तब मुझे खाना। बिल्ली गुड़ लाने चली जाती है और जब गुड़ लेकर आती है तो फिर चपाती खाने के लिए आगे बढ़ती है। ठीक उसी समय घर की महिला आ जाती है। उसे देखकर बिल्ली भाग जाती है दुम दबाकर और चपाती की जान बच जाती है। निडरता और चतुराई से काम लिया जाए तो जान बच सकती है। इस कहानी से यह सीख हमें मिलती है। जिस तरह एक चपाती जो है वो बिल्ली की झड़प से बच गई। चलिए आगे देख लेते हैं बच्चों। यहाँ पर लिखा है गाओ और समझो। बच्चों, ये एक कविता है जिसे आपको कंठस्थ कर लेना है, याद कर लेना है और फिर समझ में जब आपको आ जाए तो उसे सुर और ताल में आपको गाना भी है। तो यहाँ है Ek Chapati और इसके लिखने वाले कवि हैं रमेश तैलंग। बच्चों, उनके बारे में हम जान लेते हैं कि उनका जन्म 2 जून सन 1946 टीकमगढ़, मध्य प्रदेश में हुआ। रचनाएं इनकी है Hindi के नए बालगीत, उड़न खटोला, Ek Chapati और अन्य बाल कविताएं उन्होंने लिखी है। उनका परिचय आप सन 1965 में प्रमुख राष्ट्रीय दैनिकों के साहित्यिक हैं और इस कविता में चपाती और बिल्ली के बीच घटी मज़ेदार कहानी घटना को हास्य रूप में व्यक्त किया है, मज़ेदार अंदाज में, जिसमें आपको खूब हंसी भी आएगी और मज़ा भी आएगा बच्चों।
चलिए शुरू करते हैं। सब बच्चे हमारे साथ साथ दोहराते भी जाएंगे। पहले हम पढ़ते हैं, फिर आप उसे दोहराइए। ताती ताती एक चपाती। फिर एक बार, ताती ताती एक चपाती, दिखी तवे पर पेट फुलाती। बिल्ली मौसी बोली म्याऊं, भूख लगी मैं तुझको खाऊं। सुनकर उछली दूर चपाती, बोली फिर आंखें मटकाती। मौसी पहले मक्खन ला, फिर चाहे मुझको खा। कैसी लगी बच्चों कविता? बहुत ही मज़ेदार है। फिर एक बार दोहराइए हमारे साथ साथ। ताती ताती एक चपाती, दिखी तवे पर पेट फुलाती। बिल्ली मौसी बोली म्याऊं, भूख लगी मैं तुझको खाऊं। सुनकर उछली दूर चपाती, बोली फिर आंखें मटकाती। देखो यहाँ पर चपाती जो है वो बिल्ली से बात कर रही है और बिल्ली को गुस्सा आ रहा है, है ना? तो उसने आंखें मटका कर कहा, मौसी पहले मक्खन ला। किसको कहा मौसी चपाती ने? बिल्ली मौसी को। फिर चाहे मुझको खा। आया बच्चों आपको समझ में? यहाँ पर तवे पर एक गरम गरम फूलती हुई चपाती देखकर बिल्ली मौसी बोली, मुझे भूख लगी है, मैं तुझे खाऊंगी। यह सुनकर चपाती उछलकर दूर हो गई और बोली, मौसी पहले मक्खन ले आओ, फिर चाहो तो मुझको मज़े से खा लेना। ठीक है, चलिए आगे की पंक्तियां बच्चों देख लेते हैं। देख चपाती के ठनगण, बिल्ली ले आई मक्खन। गुर्रा कर फिर बोली म्याऊं, अब तो मैं तुझको खा जाऊं। सुनकर उछली दूर चपाती, बोली फिर आंखें मटकाती। हाँ हाँ पहले गुड़ तो ला, फिर चाहे मुझको खा जा। बच्चों पहले चपाती ने क्या लाने कहा था? मक्खन। और बिल्ली जल्दी जल्दी जाकर ले आई मक्खन। अब देखो चपाती ने क्या कहा बिल्ली से कि मेरे क्या लेकर आ, गुड़ लेकर आ जा, है ना। यहाँ पर एक बार फिर दोहरा लेते हैं। देख चपाती के ठनगण। ठनगण यानी क्या बच्चों? हट करना, जिद करना।
बिल्ली ले आई मक्खन। क्या लेकर आ गई बिल्ली? मक्खन। गुर्रा कर फिर बोली म्याऊं, अब तो मैं तुझको खा जाऊं। सुनकर उछली दूर चपाती, फिर बोली आंखें मटकाती, हाँ हाँ पहले गुड़ तो ला, फिर चाहे मुझको खा जा। बच्चों यहाँ पर कवि कहते हैं कि चपाती का हट देखकर बिल्ली मक्खन लेने के लिए चली गई और घुर्राते हुए बोली, अब तो मैं तुझे खाऊं ना। ये सुनकर चपाती फिर उछलकर दूर हो गई और आंखें मटकाते हुए फिर बिल्ली से कहने लगी, हाँ हाँ लेकिन पहले तुम क्या ले आओ, गुड़ ले आओ, फिर चाहे तो मुझे खा लेना। आया बच्चों आपको समझ में दोनों की बातचीत जो चल रही है दोनों के बीच में? चलिए आगे चलते हैं। बिल्ली चल दी गुड़ लाने, है ना। चपाती ने कहा ना उसे, पहले मक्खन लाने कहा था तो वो मक्खन ले आई थी, फिर गुर्राने लगी कि अब खा जाऊंगी, तब चपाती ने कहा अब गुड़ ले आ। तो अब बिल्ली चली गई क्या लाने, गुड़ लाने। लगी लौट कर झुंझलाने। झुंझलाना क्या बच्चों? झुंझलाना यानी क्या? चिढ़ जाना, खींचना, है ना, गुस्से में आना। म्याऊं म्याऊं म्याऊं, अब मैं खाऊं, अब मैं खाऊं। मन ही मन में गड़ी चपाती, सोचा अब तो मरी चपाती। आया समझ में बच्चों कि अब जो थी चपाती उसे लगा कि अब तो मैं मरी, अब बिल्ली जो है मुझे खा जाएगी। तो बच्चों यहाँ पर कवि का कहता है, बिल्ली गुड़ ला कर लौटी तो झुंझला कर म्याऊं म्याऊं करते हुए बोली, अब मैं तुझे खाऊंगी। वे मन ही मन में चपाती का स्वाद लेने लगी और सोचने लगी कि अब चपाती को क्या है, मुझे खा लेना है। और चपाती मन में क्या सोचने लगी, अब तो मैं मरी, अब बिल्ली मुझे खा जाएगी। चलिए आगे देख लेते हैं। चिढ़कर बोली खा नकटी, बिल्ली गुस्से में झपटी। कमरे में आते ही माँ के, बिल्ली भागी दुम दबा के। आया बच्चों समझ में? बिल्ली जो थी वो बहुत चिड़ी हुई थी और जो चपाती थी वो भी बिल्ली पर बहुत ज़्यादा चिढ़ गई थी। तो उसने उसे क्या कहा, चिढ़कर बोली खा नकटी। नकटी यानी क्या बच्चों? बेशरम, या जिसकी नाक जो होती है ना चपटी होती है, जिसे नकटी कहते हैं, दबी हुई होती है ना नाक, उसे नकटी कहा जाता है। या बेशर्म कोई हो उसके लिए भी अल्फाज का उपयोग किया जाता है। चिढ़कर बोली खा नकटी, बिल्ली गुस्से में झपटी। अब बिल्ली जो थी वो झपटी कि अब तो मुझे चपाती खा ही लेना है। फिर अचानक कौन आ गया घर में? माँ आ गई। माँ के आते ही बिल्ली जो है वो डर के दुम दबा के वहाँ से भाग गई। इस तरह बच्चों देखा आपने कि चपाती ने अपनी जान कैसे बचाई बिल्ली से। आपको भी जब कभी ऐसी कोई मुश्किल आती है, कोई मसला आ जाता है, तो आपको भी अपनी चतुराई का, अपने दिमाग का उपयोग करते हुए अपनी जान बचानी चाहिए, अपने साथियों की जान बचानी चाहिए और अपने दिमाग का उपयोग करना चाहिए। देखिए, आँख खोल चपाती मुस्काई, माँ ने उसकी जान बचाई। देखा आपने चपाती कितनी खुश नजर आ रही है। अगर उसने बिल्ली से मक्खन लाने और गुड़ लाने नहीं कहा होता तो बिल्ली उसे खा जाती। उसने उसमें वक्त बिताया, जिसकी वजह से उसकी चतुराई ने उसकी जान बचा ली और उतने समय में माँ घर पर आ गई। और जैसे ही बच्चों बिल्ली ने माँ को देखा आते हुए तो वो जान बचाकर भाग गई और चपाती मुस्कुराने लगी। चलिए शब्दार्थ देख लेते हैं। ताती अर्थ है गर्म, गर्म गर्म चपाती। ठनगण हट जिद, झुंझलाना खींचना चिढ़ना, गढ़ना बनाना। नकटी वह स्त्री जिसकी नाक कटी हो या चपटी हो या कोई बेशर्म हो। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पर बच्चों कुछ बच्चों यहाँ पर मुहावरे दिए गए हैं, उसका अर्थ भी है और उसे वाक्य में उपयोग करना है। आपके लिए यहाँ पर एक वाक्य बनाया गया है, आप अपने वाक्य में इसका उपयोग करेंगे। चलिए पहला देखते हैं मुहावरा, आंखें मटकाना, इशारा करना। क्या अर्थ है बच्चों मुहावरे का? इशारा करना। वाक्य है, सेठ जी ने आंखें मटकाते हुए नौकर को धमकाया।
देखा आपने, आंखों के इशारे से नौकर को धमकाया। अब दूसरा है मुहावरा, दुम दबाकर भागना, तेज़ी से भागना। दुम दबाकर भागना यानी तेज़ी से, अगर कोई डर जाता है तो वो कहीं भी नहीं देखता और सीधे वो तेज़ी से भागने लगता है। अब उसका वाक्य देख लेते हैं। बिल्ली को देखते ही चूहे दुम दबाकर भागने लगे। तो आपको भी बच्चों ये दोनों मुहावरों का वाक्य में प्रयोग करना है और लिखकर भेजना है। चलिए आगे देख लेते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखो। पहला है, बिल्ली मौसी ने क्या देखा? क्या देखा बच्चों, जल्दी बताइए। अभी आपने देखा है, हमने अभी जो है ये कविता को पढ़ा भी है, समझा भी है। चलिए उत्तर देख लीजिए। बिल्ली मौसी ने तवे पर फूलती हुई एक गरम गरम चपाती देखी। दूसरा प्रश्न है, चपाती ने पहली बार बिल्ली से क्या लाने के लिए कहा? जल्दी बताइए, पहली बार क्या लाने कहा बिल्ली ने? बिल्ली से चपाती ने, बोलिए मक्खन। चपाती ने पहली बार बिल्ली से मक्खन लाने के लिए कहा। और दूसरी बार क्या कहा बच्चों? चपाती ने दूसरी बार बिल्ली से क्या लाने के लिए कहा? जल्दी, गुड़ लाने के लिए कहा। ठीक है, आगे का चौथा प्रश्न हम देख लेते हैं। बिल्ली चपाती पर क्यों झुंझलाई? क्यों उसे गुस्सा आ रहा था? बच्चों, क्यों वो चिढ़ गई थी? उत्तर है, बिल्ली चपाती पर झुंझलाई क्योंकि वे किसी न किसी बहाने उसे खुद को खाने से रोक रही थी, है ना। पहले उसने मक्खन लाने को कहा, फिर कहा कि अब खा लेना। दूसरी बार उसने कहा गुड़ लेके आओ। इस प्रकार बिल्ली जो थी वो झुंझला गई, चिढ़ गई। चलिए आगे, यहाँ पर कोष्टक में से उचित समानार्थी शब्द चुनकर लिखो। बच्चों यहाँ पर उत्तर आपको दे दिए गए हैं, आप इसे ध्यान से लिखिए, ध्यान से पढ़िए और समझ कर लिखिए, पढ़िए। पहला शब्द है आँख, माँ, चपाती, भूख, दुम, गुस्सा। अब यहाँ पर आपको देखिए जोड़ियाँ बनाकर दे दी गई हैं, आप इसे स्वअक्षरों में लिख लीजिए और याद भी कीजिए।
चलिए और देख लेते हैं कुछ शब्द। कोष्टक में से चुनकर बहुवचन लिखो। आपको पता है बच्चों, एक वचन बहुवचन है ना, कोई एक चीज़ होगी तो उसे हम एक ही कहते हैं, एक से ज़्यादा हुई तो क्या कहेंगे हम? जैसे चपाती चपातियाँ, आँख आँखें, है ना, बिल्ली बिल्लियाँ। तो बिल्ली जो थी वो एक वचन हुई और बहुत सारी अगर बिल्लियाँ होंगी तो उसे बहुवचन कहेंगे। तो यहाँ देखिए बच्चों, कोष्टक में दिया है बिल्लियाँ, कमरे, चपातियाँ, तवे, मौसी, आँखें। तो अब आपको क्या करना है बच्चों, सही शब्द चुनकर लिखना है। अब चपाती क्या है बच्चों? एक वचन। तो अनेक वचन क्या होगा उसका? बहुवचन, चपातियाँ। एक तवा और एक से ज़्यादा हुए तो तवे। बिल्ली, बिल्लियाँ। बच्चों यहाँ पर है चौथा मौसी, मौसी। आपने देखा यहाँ पर दोनों एक जैसे हैं, यानी एक वचन में भी मौसी है और बहुवचन में भी मौसी। जैसे हमने यहाँ देखा चपाती, चपातियाँ, लेकिन यहाँ पर ये दोनों एक जैसे हैं, याद रखिए। आँख, आँखें, कमरा, कमरे। बच्चों पाठ्य पुस्तक में और भी कई शब्द आए हैं, आप उन्हें ढूंढिए और लिखकर भेजिए। चलिए अब देखते हैं गृह कार्य में क्या दिया गया है। बच्चों आपको इन दोनों का चित्र बनाना है। आज जो हमने कविता पढ़ी है जिसमें कौन-कौन था, एक चपाती थी और एक बिल्ली थी। दोनों का अच्छा सा एक चित्र बनाइए और उस पर पांच वाक्य लिखकर अपने शिक्षक को भेजिए। इसी प्रकार बच्चों पढ़ते रहिए, लिखते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। उम्मीद करते हैं आज का पाठ, आज की कविता आपको समझ में आई होगी। आज के पाठ में जो कुछ भी प्रश्न उत्तर हमने देखे और कोष्टक में दिए गए शब्दों से जो हमने वाक्य बनाए, सभी आपको लिखना है और अपने शिक्षक को भेजना है। इसी तरह बच्चों पढ़ते रहिए, लिखते रहिए। हम आपसे फिर मिलेंगे नए लेसन में नए पाठ के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।